ms word 2016 के इस अध्याय में आज आप सीखेंगे टेक्स्ट सिलेक्ट करना, साथ ही सीखेंगे होम टैब में क्लिपबोर्ड ब्लॉक के अंतर्गत Cut, Copy और Paste ऑप्शंस का उपयोग करना। किसी भी वर्ड, सेंटेंस या पैराग्राफ को Cut, Copy या डिलीट करने के लिए सबसे पहले उसे सिलेक्ट करना होता है। सेंटेंस को सिलेक्ट करने के लिए जहाँ से सेंटेंस शुरू हो रहा है वहाँ माउस ले जाएँ और क्लिक करके बटन को छोड़े बिना जहाँ तक सेंटेंस सिलेक्ट करना हो वहाँ तक माउस को ड्रैग करें। देखिए, ये सेंटेंस सिलेक्ट हो गया है। अगर पूरे पैराग्राफ को एक साथ सेलेक्ट करना हो तो पैराग्राफ के शुरू में या आखिर में माउस से तीन बार जल्दी-जल्दी क्लिक करें। ऐसा करने पर पूरा पैराग्राफ सिलेक्ट हो जाएगा। यदि आप फाइल का पूरा मैटर एक साथ सिलेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस ए। ये देखिए, कंट्रोल और ए कीज को प्रेस करने पर पूरा मैटर एक साथ सिलेक्ट हो गया है। अगर किसी मैटर को Cut करके कहीं और Paste करना हो तो पहले उस मैटर को सिलेक्ट कर लें। ये हमने इस फर्स्ट पैराग्राफ को सिलेक्ट किया है। मान लीजिए इसको हमें यहाँ से Cut करके कहीं और Paste करना है। इसको सिलेक्ट करने के बाद होम टैब के क्लिपबोर्ड ब्लॉक में Cut का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करें या फिर shortcut keys control plus X press करें। Cut करने पर मैटर अपनी जगह से, यानी जहाँ से हमने उसे Cut किया था वहाँ से हट जाता है। अब आप इसे अपने document में या किसी और document में जहाँ भी जितनी भी बार Paste करना चाहते हैं कर सकते हैं। हम इसी document में इसको नीचे Paste करना चाहते हैं। जहाँ भी उस document को Paste करना हो वहाँ पर पहले क्लिक करें और फिर क्लिपबोर्ड ब्लॉक में जाकर Paste ऑप्शन पर क्लिक करें या फिर शॉर्टकट कीज कंट्रोल और वी प्रेस करें। ये देखिए, नीचे दो बार हमने इसको Paste कर दिया है और जितनी बार आप Paste करना चाहें उतनी बार इसे Paste कर सकते हैं। इसी तरह किसी मैटर को Copy करने के लिए उस मैटर को सिलेक्ट करके क्लिपबोर्ड ब्लॉक में जाएं, यहाँ Copy ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करें या फिर शॉर्टकट कीज कंट्रोल और सी प्रेस करें।
ये मैटर copy हो गया है। अब इसे आप अपने document में या किसी और document में कहीं भी कितनी भी बार Paste कर सकते हैं। Paste करने के लिए जहाँ इसे Paste करना है वहाँ पर क्लिक करें। हम इस पैराग्राफ को यहाँ ऊपर Paste करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके हम क्लिपबोर्ड ब्लॉक में Paste पर क्लिक कर देंगे या फिर शॉर्टकट कीज कंट्रोल और वी प्रेस कर देंगे। ये देखिए, ये मैटर यहाँ पर Paste हो गया है। Copy करने से वो मैटर अपनी जगह यानी जहाँ से हमने copy किया था वहाँ पर भी रहेगा और जहाँ Paste किया है वहाँ भी रहेगा। ms word 2016 के इस अध्याय में आज आपने सीखा टेक्स्ट सिलेक्ट करना, साथ ही सीखा होम टैब में क्लिपबोर्ड ब्लॉक के अंतर्गत Cut, Copy और Paste ऑप्शंस का उपयोग करना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।